आत्मज्ञान की पुष्टि करते हुए राजा जनक मुनि अष्टावक्र से छठे प्रकरण के दूसरे श्लोक में कहते हैं, महोदधिरिवाहम स प्रपंचो वीचि सन्निभः इति ज्ञानम तथैतस्य न त्यागो न ग्रहो लयः। मैं समुद्र के समान हूं, यह संसार तरंगों के समान है, ऐसा ज्ञान है, इसलिए न इसका त्याग है, न ग्रहण और न ही इसका लय है। जनक दूसरा उदाहरण देते हुए कहते हैं कि मैं आत्मरूप होने से समुद्र के समान हूं एवं यह जगत मेरी ही तरंगों के समान है। ऐसा ज्ञान मुझे हो चुका है। भिन्नताएं जो भ्रांतिवश प्रतीत हो रही हैं सब मिट चुकी हैं, इसलिए न इसका त्याग है, न ग्रहण है, न ही लय है। ऊपर के उदाहरण में आकाश एवं घट में भी भिन्नता की प्रतीति होती है कि घट एवं आकाश भिन्न तत्व हैं, इसलिए जनक इस दूसरे उदाहरण में लहर और सागर का उदाहरण देकर अद्वैत की स्थिति को स्पष्ट करते हैं कि आत्मा एक ही है, इसका न निर्माण होता है न विनाश, इसलिए न इसे छोड़ा जा सकता है, न ही ग्रहण किया जा सकता है, न इसका किसी में लय होता है। अहम सुषुप्ति संकाशो रूप्यवद विश्वकल्पना इति ज्ञानम तथैतस्य न त्यागो न ग्रहो लयः। जनक आगे कहते हैं, मैं सीपी के समान हूं, विश्व की कल्पना चांदी के समान है, ऐसा ज्ञान है, अतएव इसका न त्याग है, न ग्रहण और न ही लय। ऊपर के उदाहरण में समुद्र और उसकी तरंगों में फिर थोड़ी भिन्नता दिखाई देती है। अतः जनक इस सूत्र में तीसरा उदाहरण देकर और स्पष्ट करते हैं कि यह जगत समुद्र व तरंगों की भांति भी नहीं है, क्योंकि लहरों का लय समुद्र में होना संभव है, किंतु मैं आत्मा सीपी के समान सत्य हूं एवं इस विश्व की कल्पना उस सीपी में चांदी की भ्रांति के समान है। अतः भ्रांति रूप होने से न इसका त्याग है, न ग्रहण है, न लय है, ऐसा ज्ञान है। जनक आगे कहते हैं, अहं वा सर्वभूतेषु सर्वभूतान्यथो मयि इति ज्ञानम तथैतस्य न त्यागो न ग्रहो लयः।
मैं निश्चित ही सब भूतों में हूँ और ये सब भूत मुझमें हैं, ऐसा ज्ञान है। इसलिए न इसका ग्रहण है, न त्याग है, न लय है। उपरोक्त तीनों उदाहरणों में अद्वैत की पूर्ण व्याख्या नहीं हो पाई। इनमें भी थोड़ी थोड़ी भ्रांति रह ही जाती है। अतः जनक इस चौथे उदाहरण द्वारा और स्पष्ट करते हुए कहते हैं कि मैं आत्मरूप होने से सभी भूत पदार्थों में हूँ तथा ये सभी भूत मुझमें हैं। ऐसी आत्मा एवं सृष्टि की अभिन्न स्थिति है। ये समस्त भूत समुदाय शारीरिक रूप से भिन्न भिन्न प्रतीत होते हुए भी सभी मेरे ही रूप हैं। रूप और अरूप का, सूक्ष्म और स्थूल का, निराकार और साकार का तत्वतः कोई भेद नहीं होता। वाष्प भी जल ही है, वह जल भी वाष्प ही है। केवल आकार भेद से तत्व में भेद नहीं होता। ऐसी ही आत्मा और सृष्टि है। इसका न त्याग है, न ग्रहण है, न लय है। इस अद्वैत को और भी कई उदाहरणों से समझाया जाता है, जैसे सूत और वस्त्र, माला की मणियाँ तथा धागा, आकाश और उसकी नीलिमा इत्यादि। ऐसा ही सृष्टि एवं आत्मा का संबंध है। छठे प्रकरण की समाप्ति के बाद सातवां प्रकरण प्रारंभ होता है। पहले श्लोक में जनक कहते हैं, मय्य अनंत महाम्बोधौ विश्वपोत इतस्ततः भ्रमति स्वांतवातेन न ममास्य सहिष्णुता। मुझ अंतहीन महासमुद्र में विश्वरूपी नाव अपनी ही प्रकृत वायु से इधर उधर डोलती है, मुझे असहिष्णुता नहीं है। पूर्व अध्याय में जनक कहते हैं कि यह विश्व अपनी स्वाभाविक गति से चल रहा है। मेरे ज्ञानी हो जाने से विश्व की गति में कोई परिवर्तन नहीं आ गया, बल्कि मेरी दृष्टि बदल गई, जिससे पहले मैं उसमें लिप्त था, उसकी गति से प्रभावित था, किंतु अब मैं साक्षी होकर, दृष्टा होकर देख रहा हूँ। अब मैं उससे प्रभावित नहीं हो रहा हूँ। इससे मेरे में त्याग, ग्रहण और लय के विचार ही नहीं उठते। मैं आत्मस्वरूप हो गया हूँ। फिर ये विचार किससे उठे? विचार मात्र मन के हैं।
आत्मा में कोई विचार नहीं है। इसी क्रम में वे आगे इस सूत्र में अपनी मुक्त अवस्था का वर्णन करते हैं कि मैं आत्मा हूँ जो उस अंतहीन महासमुद्र के समान है। इसमें यह विश्वरूपी नाव अपनी प्रकृत वायु से इधर उधर डोलती है। कोई दूसरा इस वायु को नहीं चलाता, किंतु मैं तटस्थ होकर, साक्षी होकर इसे देख रहा हूँ। मुझे असहिष्णुता नहीं है, मैं इससे प्रभावित नहीं होता हूँ। यह सारा उपद्रव, अशांति इत्यादि लहरों तक ही सीमित है। समुद्र गहराई में प्रभावित नहीं होता। इसी प्रकार मनुष्य की सारी अशांति का कारण मन है। मन में ही कामनाओं, वासनाओं की तरंगें उठती हैं। यह मन का स्वभाव है। जो नहीं है उसकी मांग, जो है उसमें संतोष नहीं है, अधिक चाहिए। कोई धन पाने के लिए अशांत है तो कोई पद के लिए, कोई सम्मान के लिए, तो धार्मिक व्यक्ति ईश्वर तथा मोक्ष पाने के लिए ही अशांत है। लोग भिन्न भिन्न कारणों से अशांत हैं, किंतु मेरे में सहिष्णुता है। मैं अपने स्वभाव को उपलब्ध हो गया हूँ, स्वाभाविक जीवन जी रहा हूँ, अतः मैं पूर्णतया शांत हूँ। मैं शांत होने की चेष्टा भी नहीं करता। चेष्टा ही अशांति का कारण है। जो हो रहा है सब ठीक है, सब स्वीकार है, कोई चुनाव नहीं, अच्छे बुरे का कोई भेद नहीं, कोई संकल्प विकल्प नहीं। न ही मैं हिंसक हूँ, न अहिंसक बनने का प्रयत्न करता हूँ। न संसार छोड़ा, न संन्यास ग्रहण किया, न पश्चाताप करता हूँ, न क्षमा याचना, न त्याग का आग्रह है, न ग्रहण का। यही आत्मा का स्वभाव है और मैं उसमें स्थित हुआ शांत हूँ। जनक आगे कहते हैं, मय्य अनंत महाम्बोधौ जगद्वीचि ही स्वभावतः उदेतु वास्तमायातु न मे वृद्धिर्न च क्षतिः। मुझ अंतहीन महासमुद्र में जगत रूपी लहर स्वभाव से उदय हो, चाहे मिट जाए, मेरी न वृद्धि है न ही हानि। जनक कहते हैं कि महासमुद्र में जिस प्रकार से तरंगें उठती हैं अथवा शांत हो जाती हैं, तो उनसे न समुद्र की कोई वृद्धि होती है न ही कमी। इसी प्रकार चित्त रूपी वायु से आत्मा में जो वासनाओं, कामनाओं आदि की तरंगे चाहे उठें या मिटें, मैं आत्मरूप होने से मेरी न कोई वृद्धि है न हानि।
यह सारी वृद्धि और हानि अहंकार की होती है। अहंकार प्रतिष्ठा मांगता है, न मिलने पर वह अपने को छोटा समझने लगता है, प्रतिष्ठा मिलने पर अपने को बड़ा समझने लगता है, फुग्गे की तरह फूलता और चिपक जाता है। संसारी तो प्रतिष्ठा मांगते ही हैं, साधु संन्यासी भी मांगते हैं, वे भी बैंड बाजे बजवाते हैं, जय जयकार करवाते हैं, शोभा यात्रा निकलवाते हैं, तालियां बजवाते हैं, ऊंचे आसन पर ही बैठते हैं। यह सारा पाखंड पूज्य बनने के लिए ही करते हैं। वे अस्वाभाविक हैं जो इन अहंकार की तरंगों से प्रभावित हैं। जनक कहते हैं, मैं इनसे अब प्रभावित हूं, अतः मेरी न वृद्धि है और न ही हानि। जनक आगे कहते हैं, मय्य अनंत महाम्बोधौ विश्वम नाम विकल्पना अतिशांतो निराकार एतद एव अहमास्थितः। मुझ अंतहीन महासमुद्र में निश्चय ही संसार कल्पना मात्र है। मैं अत्यंत शांत हूं, निराकार हूं और इसी अवस्था में स्थित हूं। जनक कहते हैं कि मैं आत्मा रूपी अंतहीन समुद्र हूं, जिसमें यह संसार कल्पना मात्र है। जब इसका अस्तित्व ही नहीं है तो यह मुझे कैसे प्रभावित कर सकता है? पहले इस कल्पना को, भ्रम को ही मैं वास्तविक समझता था, इसलिए यह मुझे प्रभावित करता था, अशांत करता था। अब मैं अपने को निराकार रूप में समझकर अत्यंत शांत हूं। अब मेरे में कोई विक्षेप नहीं है। ये सारे विक्षेप मन के कारण थे। आत्मरूप मुझ में कोई विक्षेप नहीं हो सकता। इस प्रकार अष्टावक्रगीता की सरल व्याख्या का यह भाग यहीं संपूर्णता को प्राप्त होता है। शेष अगले अंक में।